ओम्शंति साथ अप्रेल दूर देश का रहने वाला बाबा आया है इस धरा पर अवतरित हुआ है नया देवी स्वराजी स्थापित करने के लिए और कहते हैं मैं तुम्हें उसके लायक बना रहा हूँ इसलिए तुम्हें मेरी मत पर चलना है मैं जो कहूं वही करो तुम्हें संसे नहीं आना चाहिए एक बार विश्वास हो गया कि स्वयम भगवान जो ग्यान का सागर है जो हमारे गती सदगती का मार्ग में दिखाने आया है वो राय दे रहा है श्रीमत दे रहा है तो आख बंद करके उसकी राय पे चलना चाहिए बाबा कहते मैं आता हूं कल्प के अंत में यूगे यूगे नहीं आता हूं जब तुम सभी का अंतिम जनम होता है और मैं कहता हूं ब्रह्मा को भी कहता हूं तुम अपने जनमों को नहीं जानते और तुम सब बच्चे भी भूल गए हो मैं तुम्हें आके याद दिलाता अभी तुम्हें पावन बनना है, नई दुनिया के लायक बनना है, नई राज के अधिकारी बनना है, तो हम सब को ध्यान देना है, भगवान आया है पढ़ाने, उसकी आज्या पे क्यों न चलें, भारत की तो परंपराएं थी, बच्चे-माबाप की आज्या पर चलते थे, छ धिरोधार ये करते थे, भगवान जब आज्या देने आया है, और वो भी सत्य मार्ग दिखा रहा है, सहज मार्ग दिखा रहा है, तो हम एसकी आज्या पे क्यों न चलें, अभ नए राज इस्तापित कर रहा है और हमें उसके लायक भी बना रहा है, हमें ये भी संकल्ब हिये हम उसके लायक बने और उसके लायक बनने की पहली शिरी मत बाबा ने दे दी पवित्र बनो गरगरस्त में रहते पवित्र बनो तो हमें मानना है यह हमारे लिए कल्यान कारी है रावन राज में ही दुख हुआ है, अश्यानती हुई है, गिरावट हुई है, ये भी धन समस्याएं हुई है अब हमें बाबा की मत पर चल कर सब को सुख देना है, बाबा की ये दो मुख्य से दिमत पवित्र बनना है सब को सुख देना है, किसी को भी दुख नहीं देना है तुम्हें, सुख देंगे तो सदा सुख ही रहेंगे, तो हमें अपने से बाते करनी हैं, क्या मैं सचमुझ भगवान की बात मानता हूं, मानती हूं, साथ में हम नई दुनिया इस्थापित कर रहे हैं भगवान के साथ, तो देखो राज इस्थापित करने में बड़े कस्थ होते हैं सेहन करना पड़ा, जंगलों में रहना पड़ा, सब कोई नस्थ हो गया हम देवी स्वराज इस्थापित कर रहे हैं तो हमें सेहन करने के लिए तयार होना चाहिए हम धर्म भी इस्थापित कर रहे हैं, देवी देवता धर्म, तो धर्म इस्थापित करने में और राज इस्थापित करने में कस्ट तो होता ही है, क्योंकि दूसरे का राज होता है, तो रावन का राज है, पराया राज है, उससे हम देवी राज इस्थापित कर रहे हैं, तो ह हमें अपने को तयार रखना है, थोड़ा बहुत कस्ट आए, गाली सुननी पड़ें, सहन करना पड़ें, लोग कमेंट्स करें, लेकिन ये सब होगा, ये मान कर, हम सहनसील बने और सब कुछ सुनते हुए, अपने स्रेष्ट कारिये को करते रहें, जो आज्या सोयम भगवान न पर चलते रहें, तो उसका बल हमें मिलता रहेगा, उसकी मदद मिलती रहेगी, क्योंकि बीज रूप में ये कारिये करने वाला वो स्वयम है, हम तो उसके साथ ही है, तो वो हमारा रास्ता भी साफ करता रहेगा, तो चाहे स्वयम को लायक बनाना है, चाहे भारत में दैवी स्वराज इस्थापित करना है हमें अपने को हर तरह से तयार रखना चाहिए याद को अपनी नेचर और इसको नेचुरल बनाने वाले निरंतर योगी बनो देखिये जैसे बाबा ने का बाप तुम्हारा बाप है ना सदा के लिए उसमें कोई संसे निष्चे की बात नहीं होती ऐसे योग को भी ऐसा बनाओ कि ये तुम्हारी नेचर बन जाए ये नेचुरल रहने लगे सहज रूप से रहने लगे नेचर बन जाए माना आदत बन जाए कैसे बाबा हमारे साथ है हम बाबा के हैं वो हमारा है उसकी केरने हम पर पड़ रही है इसको हमें नेचुरल बनाना वो हमारा कंपेनियन है वो हमारा साथी है भगवान हमें साथ दे रहा है इस चीज को हमें अभ्यास के द्वारा बहुत नेचुरल बना देना है इतना अभ्यास करें कि वो सहज हो जाए किसी भी चीज का जब बार-बार अभ्यास किया जाता है तो वो हमारी नेचर बन जाती है न तो हम सभी संकल्ब करें कि योग की जो मेहनत हमें करनी पड़ती है उस मेहनत को समाप्त करने के लिए हम इसको अपनी नेचर बनाएं और योग के कुछ ऐसे अच्छे अभ्यास सीख लें जो चलते फिरते कर्म करते हम सहज रूप से उनका अभ्यास करते रहें तो वो हमारी आदत बन जाएगी जैसे आत्मिक स्वरूप में इस्थित होने का अभ्यास या स्वमान का अभ्यास ये दो अभ्यास ऐसे हैं जिनको हर कोई चलते फिरते भी कर सकता है आप संकल्प कर लें मुझे 20-25 बार सारे दिन में याद करना है मैं आत्मा हूँ सुरू में आपके वल याद करेंगे आपको लगेगा कुछ अनुभव नहीं हो रहा है होगा भी नहीं लेकिन रोज करते रहें रोज करते रहें तो अनुभव की प्रकिरिया प्रारंब हो जाएगी ऐसे इस्वमान दोचार अपने लिए चुन के रखें हर दिन के लिए तीन रख लें उनका बार बार अभ्यास करते रहें तो वो नेचर बन जाएगी तो इसतर है योग को अगर हम नेचूरल करेंगे सहज भारीपन से नहीं इस्ट्रिक ठोकर नहीं ताइ ठोकर बैठकर नहीं कई लोग सोचते हैं कई प्राशन पूचते हैं क्या हम तो योग में बैठते हैं तो हिल जाते हैं कभी टांगे दुखती हैं तो टांगे बदल लेते हैं तो क्या हमारा योग तूट गया ये नहीं हमारा योग अट योग थोड़ा ही है कि हमें स्थिर बैठना है आप घूमो फिरो डांस करते हुए कि उन्हें योग करो सारे सरीर को हिलाओ, तो इन सब चीजों को अपने सामने किलियर भी रखना है, तो योग निरंतर और सहज हो जाएगा, स्लोगन है सहन करना है तो सहज भाव से करो, मजबूरी से नहीं, तो आज हम अपने को चेक करेंग कि हम बाबा की सिरीमत पर सहज रूप से चलते हैं और अभ्यास करेंगे कि सर्व सक्तिवान मेरे साथ है, तो उसकी केरने, सक्तियों की केरने हम में समाती रहेंगी, ओम शांती